नेक्स्ट चलते हैं ह्यूमरस की तरफ। स्केपुला इज डन, स्केपुला, ठीक है,
तो इसमें दो ही बॉर्डर हैं और दो ही एंगल हैं।
दो बॉर्डर दो एंगल इसके, ठीक है, क्लियर।
ठीक है।
आते हैं हम ह्यूमरस की तरफ। ह्यूमरस, ह्यूमरस को the very first is head, ठीक है। नेक्स्ट अगर यहां से हम एक इमेजिनरी लाइन बनाएं इधर, ठीक है, ये होती है एनाटॉमिकल नेक, एनाटॉमिकल नेक, ठीक है। फिर एक और इमेजिनरी लाइन हम ड्रॉ करते हैं, ये होती है सर्जिकल नेक, सर्जिकल नेक, सही है। अगेन ये जो है इसको हम कहते हैं लीजर ट्यूबरकल,
किधर है?
लीजर ट्यूबरकल, ये जो है ये एनाटॉमिकल नेक के नीचे, एक मिनट यहाँ पे आओ, ये हेड हो गया इसका, सही है।
एनाटॉमिकल
ये, ये जो है इसको हम कह रहे हैं लीजर ट्यूबरकल, समझ आ गया।
हाँ।
और ये है हमारा क्या, ग्रेटर ट्यूबरकल।
ग्रेटर ग्रेटर
इन दोनों के दरमियान या इन दोनों को जो सेपरेट करती है उसको हम कहते हैं, कहते हैं inter tubercular groove, inter tubercular groove.
ये किधर होगा?
ये इन दोनों के दरमियान जो होता है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, इन दोनों के दरमियान का जो डिस्टेंस है उसको हम इंटरट्यूबरकुलर ग्रूव कहते हैं। वो ग्रेटर ट्यूबरकल और लेजर ट्यूबरकल को सेपरेट करती है आपस में। ह्यूमरस बहुत ज़्यादा मैच करती है फीमर के साथ। अगर यहाँ पे ट्यूबरकल है वहाँ ट्रोकेंटर आ जाएंगे, ठीक है, और यहाँ पे इंटरट्यूबरकुलर ग्रूव है तो उनके दरमियान इंटरट्रोकेंटेरिक लाइन होती है, ठीक है, इंटरट्रोकेंटेरिक लाइन। क्लियर यहाँ तक? ओके। ये जो हमने इमेजिनरी लाइन लगाई है सर्जिकल नेक, एग्जामिनर का मोस्ट फेवरेट क्वेश्चन होता है, humerus is commonly fractured by which side? हमेशा सर्जिकल नेक से डैमेज होती है, ठीक है, ह्यूमरस सर्जिकल नेक से हमेशा डैमेज होती है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन इसके साथ साथ होता है, वो भी लिखें।
Humerus commonly
Humerus commonly, most commonly fractured
Is common most commonly fractured by surgical neck.
surgical neck.
दूसरा कौन सा है?
दूसरा क्वेश्चन लिखो, if humerus is fractured from surgical neck Which nerve will be damaged if humerus is fractured from surgical neck, which nerve will be damaged? Answer लिखो, एक्सिलरी नर्व। कोई पीएमडीसी में हजार बार पूछ चुके हैं क्वेश्चन, इवन पीएमसी में भी पूछा था। अभी जो है हम नर्व में जाएंगे फिर दोबारा मैं करवाऊंगा ये चीज़ें, लेकिन जहाँ जहाँ तक डिस्कशन आती है वहाँ वहाँ तक बताऊंगा मैं आप लोगों को, ठीक है, क्लियर?
यस।
नेक्स्ट, फिर यहाँ पे इधर हमारे लाइंस आती है, ठीक है, दो लाइंस यहाँ पे आ रही होती है, एक को हम कहते हैं लेटरल लिप और दूसरे को हम कहते हैं मीडियल लिप। इन दोनों के दूसरे नाम भी है, ठीक है। जो ग्रेटर ट्यूबरकल साइड पे है, ठीक है, उसको हम बोल रहे हैं लेटरल लिप, सही है। और जो लीजर ट्यूबरकल साइड पे है उसको हम क्या बोल रहे हैं, मीडियल लिप। हो सकता है आपको वो घुमाने के लिए कहे कि जो लाइन्स है या ट्यूबरोसिटी है, ठीक है, greater tubercle tuberosities are also known as lateral lip, और दूसरी की जो होती है लेजर के मीडियल लिप, ठीक है।
Lateral lesser is medial.
उसके बाद नेक्स्ट आपका आता है, इसकी पोस्टीरियर साइड पे होता है ये रेडियल ग्रूव, रेडियल ग्रूव नहीं, मैं बताता हूं क्यों नहीं होगा।
Interior पे नहीं होगा।
इंटीरियर पे इसका अभी नेक्स्ट जाते हैं तो उसमें बता देता हूँ। रेडियल ग्रूव पोस्टीरियर साइड पे क्यों होता है, इसलिए कि वहां से हमारी जो रेडियल नर्व है, ठीक है, वो पास करते हैं मिड शाफ्ट पे। ये मिड शाफ्ट है, इसका दरमियान है बोन का, ठीक है। तो यहाँ की रेडियल ग्रूव से कौन सी नर्व पास करती है, रेडियल नर्व, और वो ये होती है पोस्टीरियर साइड पे, ठीक है। अगेन ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछ चुके हैं। वो कहते हैं, लेट्स सपोज थोड़ा सिनेरियो बनाते हैं, जैसे आजकल पीएमसी वाले क्वेश्चन पूछते हैं। कहते हैं कि एक यंग बॉय को प्रेजेंट किया गया है आपकी ईआर में, ठीक है, इमरजेंसी रूम में, और उसको क्या हुआ है, रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट, ठीक है। फिजिशियन ने इनिशियल एग्जामिनेशन पे देखा उसको कि वहाँ पे उसकी फ्रैक्चर साइड है, और एक्सरे से पता चला कि जो फ्रैक्चर हुआ है वो किस पे हुआ है, मिड शाफ्ट पे हुआ है। बताओ कौन सी nerve is most commonly to get injured, ठीक है, रेडियल नर्व।
Radial.
ये हमेशा पूछते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड पूछते हैं कि अगर रेडियल नर्व डैमेज हो तो क्या क्लिनिकल फीचर्स आ सकते हैं। रिस्ट ड्रॉप, ठीक है, आपका रिस्ट पूरा ड्रॉप हो जाता है, इसकी एक्सटेंशन होती नहीं है, फ्लेक्शन एक्सटेंशन लॉस।
अगेन नेक्स्ट क्वेश्चन वो इससे रिलेटेड पूछते हैं कि wrist drop is occurred because of which nerve injury. Again radial nerve, ठीक है, हम इस रेडियल नर्व को नीचे आते आते बहुत बार डैमेज करेंगे अभी, सही है, क्लियर यहाँ तक। रेडियल ग्रूव, उसके साथ साथ नेक्स्ट इंटीरियर साइड पे इसकी होती है deltoid, deltoid tuberosity. It's mean कि यहाँ पे insertion site for the deltoid muscle, ठीक है, यहाँ पे आके इंसर्ट होता है। नेक्स्ट हमारे पास होते हैं सुप्रा कॉन्डेलर रिज, लेकिन किस साइड के? मीडियल। आप लिख सकते हो मीडियल सुप्रा कॉन्डेलर रिज और दूसरी साइड पे लेटरल सुप्रा कॉन्डेलर रिज। फिर नेक्स्ट आपकी यहाँ पे आती है मीडियल एपिकोंडाइल और यहाँ पे आपकी आती है लेटरल
एपिकोंडाइल।
एपिकोंडाइल, सही है। इन दोनों से मैंने क्यों बताए हैं दोनों, इसको भी एक्सप्लेन करते हैं। हमारी कोर नर्व है जिसको मीडियन नर्व कहते हैं और मजदूरों की नर्व भी कहते हैं उसको, सही है। अगर बोन यहाँ से फ्रैक्चर होती है सुप्राकोंडाइलर रीजन से, हमेशा मीडियन नर्व डैमेज होती है, सही है। मीडियन नर्व यहाँ से डैमेज होती है। हम जब पढ़ेंगे नर्व्स, बताऊंगा मैं एक एक नर्व को, उसके फंक्शन क्या है, उसके इंजरी की कॉजेज़ क्या है, ठीक है, और क्लिनिकल फीचर्स क्या होंगे। बट यहाँ पे लैंडमार्क के हिसाब से आपको थोड़ा बहुत आइडिया हो कि जब मैं उस टाइम कहूँ कि सुप्राकोंडाइलर रीजन से अगर टूटते हैं तो ये ऐसे हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, आपको पता हो उसका, ठीक है
ये मीडियन वाला जो आपने बताया था ये कौन से
जी।
ये तीनों मतलब
है?
ये जो लेटरल सुप्राकोंडाइलर रिज है या फिर मीडियल सुप्राकोंडाइलर रिज है, अगर यहाँ से ह्यूमरस फ्रैक्चर होती है, ठीक है, तो क्या होता है, आपकी मीडियन नर्व डैमेज होती है, क्योंकि मीडियन नर्व इधर से आ रही है।
मीडियन नर्व डैमेज हो गया। अगर शाफ्ट से होती है तो रेडियल
शाफ्ट से अगर हुई तो क्या रेडियल, अगर सर्जिकल नेक से हुई तो एक्सिलरी नर्व, ठीक है।
रेडियल तो एक्सिलरी नर्व डैमेज हो जाती थी।
फिर हम देखेंगे अगर एक्सिलरी नर्व डैमेज होती है तो क्या क्या चीज़ें लॉस होगी, एबडक्शन होगा नहीं होगा, एडक्शन होगा नहीं होगा, ठीक है। तो सारी चीज़ें नर्व में एक्सप्लेन करूंगा, अभी ज़्यादा बन जाएगा, मिक्स हो जाएंगे सारी चीज़ें आपसे, क्लियर। फिर इसके इंटीरियर साइड के ऊपर ही हमें दो फोसे नज़र आते हैं, एक को हम कहते हैं कोरोनॉइड फोसा, वो कोनॉइड था, इस मिक्स नहीं करना, ठीक है, उसके साथ क्लेविकल के ऊपर कोनॉइड था जहाँ पे लिगामेंट लगता है, कोनॉइड लिगामेंट। यहाँ पे कोरोनॉइड फोसा है, यहाँ पे कोरोनॉइड प्रोसेस लगेगा किसका, अल्ना का। अभी हम इधर जाएंगे तो पता चल जाएगा आपको। नेक्स्ट इसको हम कह रहे हैं रेडियल फोसा, क्लियर। इसके रिज रहती है नीचे से। ये जो पार्ट है ये वाला, इसको हम कहते हैं कैपिचुलम।
ठीक है, कैपिचुलम, और यहाँ से हम इसको कह रहे हैं क्या, ट्रॉक्लियर, ट्रॉक्लियर। इसकी पोस्टीरियर साइड पे, लेट्स सपोज ये पोस्टीरियर साइड है, ह्यूमरस को पहचानने के लिए भी कि अगर वो आप कहता है कि इंटीरियर साइड बताओ, पोस्टीरियर साइड बताओ, तो घबराना नहीं, आप पहचान सकते हो उसको। इसकी पोस्टीरियर साइड पे होता है ओलेक्रेनन फोसा, सही है। जब आप ह्यूमरस को घुमाते हैं, हम देखते हैं कि इसके फंक्शंस क्या है, सही है। जब आप ह्यूमरस को घुमाते हैं, पोस्टीरियर साइड पे लेके आते हैं, या आपको नहीं पता चल रहा कि पोस्टीरियर कौन सी है या इंटीरियर कौन सी है, इसकी पोस्टीरियर साइड पे एक ही जो डिप्रेशन होती है या वहाँ पे होल बना होगा जो कि बोन्स को डायरेक्ट क्रॉस नहीं करता, मतलब थोड़ी सी वहाँ पे होगी कि वो गहरा टाइप होगा थोड़ा सा, और उस होल को हम क्या कह रहे हैं, ओलेक्रेनियन फोसा। यहाँ पे जो ओलेक्रेनियन प्रोसेस होता है अल्ना का, ठीक है, वो अटैच होता है। जब आप मसल को एक्सटेंड करते हैं, ऐसे एक्सटेंशन होती है, ड्यूरिंग एक्सटेंशन ये ओलेक्रेनियन प्रोसेस इस ओलेक्रेनियन फोसा के अंदर क्या हो जाता है, लग जाता है, और ये आपके एल्बो को क्या करता है, एक्सटेंड कर देता है, सही है। ड्यूरिंग फ्लेक्शन, फ्लेक्शन के अंदर क्या होता है, ये होता है कोरोनॉइड प्रोसेस और ये होती है ट्रोक्लियर नॉच, ठीक है। ये ट्रोक्लियर नॉच और कोरोनॉइड प्रोसेस, कोरोनॉइड प्रोसेस लगेगा किस में, कोरोनॉइड फोसा में। ट्रोक्लियर नॉच किसको कवर करता है, ये जो ट्रोक्लिया है, ट्रोक्लियर है, ये नीचे सरफेस को, ठीक है, इसको कवर करता है। जब आप फ्लेक्स करते हैं एल्बो को, ये रेडियस का हेड किस में जाएगा, रेडियल फोसा में, और कोरोनॉइड फोसा के अंदर कोरोनॉइड जो वो है प्रोसेस वो, और ट्रोक्लियर को कौन कवर कर रहे हैं, ट्रोक्लियर नॉच। जब आप फ्लेक्स करते हैं, अब आपका ओलेक्रेनियन फोसा फ्री होता है, ठीक है। इस टाइम पे आपका ये वाला फोसा या जो फोसे हैं ये फील्ड हो जाते हैं, और उसके साथ साथ कोरोनॉइड और ट्रोक्लियर नॉच जो होती है प्लस रेडियस का हेड, ये जाके फोसो के अंदर एडजस्ट हो जाते हैं, तब आप फ्लेक्शन करते हैं, सही है। और जब आप रिलैक्स करते हैं during extension, only olecranon fossa और ओलेक्रेनियन प्रोसेस ये जाके वहाँ पे अटैच हो जाता है, जिसकी वजह से प्रॉपर एक्सटेंशन होती है, ठीक है। थैंक्स टू नेचर, अगर ये ना होता तो हम क्या करते हैं, हमेशा हमारे ऐसे फ्लेक्स्ड होते और we are unable to extend. Clear यहाँ तक कोई क्वेश्चन अप टू दिस?
ये ओलेक्रानॉन फोसा जो है
ओलिक्रेनियन वाला दोबारा।
Olecranon का पोस्टीरियर साइड पे होता है, ये ये पोस्टीरियर साइड पे होता
वो पोस्टीरियर साइड पे होता है।
तीनों डेल्टॉइड वाला और वो रेडियल सारे ग्रूव पोस्टीरियर साइड पे।
है। नो, रेडियल ग्रूव पोस्टीरियर साइड पे ह्यूमरस के, और ओलेक्रेनियन फोसा जो है वो पोस्टीरियर साइड पे है। बाकी सारी चीज़ें जो है वो इंटीरियर साइड पे आ जाती है हमें, सही है, क्लियर है।
वो इंटीरियर। और सुप्राकोंडाइल रीजन जब फ्रैक्चर हो जाए, सुप्राकोंडाइल
सुप्राकोंडाइलर रीजन चाहे मीडियल का हो या लेटरल का हो, तो मीडियन नर्व जो है, मीडियन नर्व, मीडियल नहीं मीडियन, सही है, वो नर्व डैमेज होते हैं, मीडियन, सही है।
तब मीडियल मीडियम।
आगे हम प्लेक्सिस, जी हम प्लेक्सिस ड्रॉ करेंगे, उसमें बताएंगे मीडियन नर्व कहाँ से ओरिजिनेट होती है और किस मसल को और किस चीज़ को इनर्वेट कर रही है, ठीक है, उसके फंक्शंस क्या है, सारी चीज़ें बताऊंगा मैं।
दोनों के दरमियान है सर।
यहाँ तक क्लियर है बोन लैंड मार्किंग। नेक्स्ट चलते।